हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक नया टॉपिक करने वाले हैं जो है what is switching and its types. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि switching होता क्या है। Switching is a method of joining computers and other networking devices of a network by using various types of switches. Switching एक ऐसा मेथड है जिसमें हम कंप्यूटर्स या networking डिवाइस हैं उन सबको जॉइन करते हैं with the help of switches, मतलब वेरियस टाइप्स ऑफ स्विचेस की मदद से हम कंप्यूटर्स और डिवाइसेस को कनेक्ट करते हैं। तो ये तो था कि switching होता क्या है, कि मतलब जिस मेथड से हम कम, कंप्यूटर्स को स्विचेस की मदद से जॉइन करते हैं वो हमारा switching हो गया। तो लेकिन इसमें स्विच, स्विच क्या होते हैं? स्विच, स्विचेस दो डिवाइसेस या दो कंप्यूटर्स को एक दूसरे के साथ उनमें एक टेम्परेरी कनेक्शन बना देता है, जिसकी मदद से वो दोनों कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। और जो स्विच है वो एक पर्टिकुलर पाथ उनके लिए बना देता है, जिससे वो एक, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में अगर उन्हें कुछ सेंड करना है या रिसीव करना है तो वो उनका एक पाथ भी बना देता है उन कंप्यूटर्स या डिवाइसेस के अकॉर्डिंगली, जिससे वो इजीली डाटा सेंड या रिसीव कर सकते हैं। switching को हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि जिस मेथड से जो डाटा है वो ट्रांसमिट हो रहा है, जैसे कि अगर किसी network में इंटरमीडिएट नोड्स हैं, मतलब वो नोड्स जो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, उनमें से अगर कोई data from source to destination कोई सेंड हो रहा है तो उसे हम उस मेथड को हम switching बोलेंगे। और जो, जो नोड्स हैं, जो इंटरमीडिएट नोड्स हैं, उन्हें हम switching नोड्स बोलते हैं। तो ये थी switching की डेफिनेशन। अब हम बात करते हैं types of switching के बारे में। तो जो फर्स्ट टाइप है वो है हमारी circuit switching, सेकंड है Message switching और थर्ड है Packet switching. तो सबसे पहले हम बात करते हैं circuit switching के बारे में। Circuit switching में क्या होता है, इसमें हम एक फिज़िकल कनेक्शन बिल्डअप करते हैं दो कंप्यूटर्स के बीच में कोई भी डाटा ट्रांसमिट करने से पहले। इसका मेन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये यही है कि ये switching technique इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम जो डाटा ट्रांसमिट करना चाहते हैं वो ईज़िली हो जाए और ईज़िली तब होगा जब हम उसे फ़िज़िकल कनेक्ट करेंगे, फिज़िकली कनेक्ट करेंगे और एंड टू एंड पूरी अच्छी तरीके से वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होंगे। अब हम बात करते हैं Message switching के बारे में। Message switching एक store and forward method use करता है। जैसे कि अगर हमने कोई डाटा या Message सेंड किया है तो वह सबसे पहले switching ऑफिस के पास जाता है और वहाँ पे डाटा स्टोर करता है बफर में, और जब वो डाटा स्टोर कर लेता है बफर में, वो फिर एक नया लिंक ढूंढता है दूसरे switching ऑफिस के लिए ताकि वो डाटा वहाँ पर सेंड कर सके। उसके बाद ये प्रोसेस तब तक कंटिन्यू रहता है जब तक कि जो डाटा है वो अपने डेस्टिनेशन पॉइंट तक डिलीवर्ड ना हो जाए। इसमें जो switching ऑफिस है वो हमारे अलग अलग स्विचेस या डिवाइसेस ही हैं जो कि उन दो कंप्यूटर्स के बीच में लगे हुए हैं, जिन जिनसे वो जो डाटा है वो पास होके आगे जाएगा। अब हम बात करते हैं हमारी लास्ट टाइप के बारे में, जो है Packet switching. Packet switching में जो डाटा और मैसेजेस हैं वो छोटे छोटे डिफरेंट पैकेट्स में सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुंचते हैं। जो Packet switching है उसमें जो पैकेट्स हैं उनका एक फ़िक्स्ड साइज़ होता है, उनकी उनकी जितनी भी Message या जितना भी डाटा है उनके हिसाब से, और जब वो सेंड हो रहे होते हैं तो वो उनके मेन मेमोरी में स्टोर हो जाते हैं, जिससे कि जब हम उसे एक्सेस करेंगे, मतलब जब उस इंफॉर्मेशन को पढ़ेंगे या डाटा वो निकालेंगे तो उसकी जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी इम्प्रूव होगी, क्योंकि हमने उसे पहले ही मेन मेमोरी में वो सेव होगा तो उसकी जो एक्सेस करने का टाइम है वो रिड्यूस हो जाएगा, जिससे उसकी डाटा की एक्सेस करने की परफॉर्मेंस की टाइमिंग भी बढ़िया रहेगी। जो हमारे Message होते हैं वो बिट्स के हिसाब से उनका ब्लॉक साइज़ होता है, और जितने भी पैकेट्स हैं वो अगर उनमें कोई बड़ा है, मतलब बड़ा डाटा है, कोई ज़्यादा डाटा है, तो वो छोटे छोटे मल्टीपल पैकेट्स में ब्रेक हो जाता है, और जितने भी पैकेट्स हैं वो इंफॉर्मेशन अपने साथ लेकर डेस्टिनेशन तक पहुंचेंगे, और जितने भी पैकेट्स होते हैं वो उस network के थ्रू, जिस network से, जिस network में उन्हें जाना है उस network में node to node pass out होते हैं।
तो ये था हमारा switching and types of switching का फुल वीडियो। अगर आप चाहते हैं कि हम इन टाइप्स ऑफ switching के बारे में एक अलग फुल डिटेल्ड वाली वीडियो बनाएं तो आप नीचे comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। हम डेफिनेटली उस वीडियो के ऊपर ज़रूर वर्क करेंगे और आपको वो वीडियो प्रोवाइड करेंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपके मन में भी कोई डाउट है तो आप नीचे comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। So good bye and take care.